हेलो दोस्तों, stock analysis में आप सभी को दिल से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं zeel share के बारे में। आज के दिन पे इसमें एक बहुत ही ज़्यादा गिरावट देखने को मिला है, मेगा गिरावट इसमें हुआ है, सिक्स परसेंट से भी ज़्यादा का इसमें क्रैश का सिनेरियो देखने को मिला है। दोस्तों जब से इसमें जब से स्टॉक के अंदर लगातार नेगेटिव न्यूज आ रहा है तब से स्टॉक के अंदर जो है पिटाई देखने को मिल रहा है। आज के दिन पे भी दोस्तों एक ऐसा ही न्यूज़ आया था जिसके चलते स्टॉक के अंदर हमें इतना बड़ा गिरावट देखने को मिला है। दोस्तों दोस्तों आगे के वीडियो में न्यूज़ के बारे में डिस्कस करेंगे और साथ में स्टॉक के चार्ट को भी एनालिसिस करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और उसी के साथ ही अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ ये चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल ऑप्शन जरूर हिट कर लीजिएगा। दोस्तों सबसे पहले आज के दिन की बात करें, स्टॉक यहाँ पे ओपन हुआ था 173 पे, थोड़ा सा हाई लगाया था, फिर उसके बाद एक बहुत ही ज़्यादा लो लगाया था दोस्तों 159, यानी कि दोस्तों लगातार स्टॉक के अंदर आज के दिन पे हमें गिरावट देखने को मिला है। और इसी गिरावट के दौरान दोस्तों वॉल्यूम की अगर बात करें तो तीन करोड़ का इसमें वॉल्यूम आया है, जो कि वॉल्यूम में बहुत ही अच्छा देखने को मिला है। और यस्टरडे में भी तीन करोड़ का वॉल्यूम था और एक हफ्ते की एवरेज और एक महीने की एवरेज आप देख सकते हैं। तो डिलीवरी क्वान्टिटी की, डिलीवरी परसेंटेज की बात करें तो फोर्टी परसेंट के अराउंड पहले देखने को मिल रहा था और आज के दिन पे दोस्तों उसी का आसपास हुआ होगा। लेकिन यहाँ पे दोस्तों अगर बात करें सपोर्ट लेवल जो है दोस्तों, पहले भी आपको बताया था 150 के ऊपर स्टॉक के अंदर हमें सपोर्ट देखने को मिल रहा है। इसी रेंज को ब्रेक करने के बाद स्टॉक के अंदर और भी गिरावट आता हुआ हमें देखने को मिल सकता है। तो चलिए दोस्तों न्यूज़ के ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। तो आपको पता होगा दोस्तों उस ZEE Entertainment के ऊपर पहले से भी जो है एक एलिगेशन लगाया था 2000 करोड़ का, यहाँ पे कुछ गड़बड़ देखने को मिल रहा था, जिसके चलते स्टॉक के अंदर हमें मेजर गिरावट देखने को मिला है। और सोनी और जी का जो मर्जर होने वाला था वो भी रुक चुका है। तो पहले दोस्तों सोनी और जी की मर्जर की वजह से इसमें कहीं ना कोई उम्मीद जो है वो अच्छा देखने को मिल रहा था, पॉजिटिव में जाता हुआ देखने को मिल रहा था, इसीलिए स्टॉक के अंदर हमें थोड़ा बहुत रैली आता हुआ देखने को मिला था। लेकिन जब से दोस्तों ये न्यूज़ आया है, सेबी ने एलिगेशन लगाया है, उसके बाद स्टॉक के अंदर हालत जो है वो लगातार गिरावट में आ रहा है और अभी दोस्तों आगे भी आ सकता है। और आज के दिन पे इसी एलिगेशन को झूठा साबित करने के लिए, यानी कि दोस्तों जी यहाँ पे बोल रहा है कि जी यहाँ पे साफ सुथरा है, कोई भी इनके ऊपर जो एलिगेशन लगा है वो बिल्कुल सारा सारा झूठ है। और इसी एलिगेशन को प्रूफ करने के लिए जी जो है एक पैनल गठन किया है, एक इंडिपेंडेंट एडवाइजरी कमेटी वो जो है तैयार किया है। और यहाँ पे दोस्तों आपको एक नाम देखने को मिलेगा, थोड़ा सा दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं सतीश चंद्रा, जो कि रिटायर्ड जज है और इन्होंने इस कमेटी के अंदर हेड रहेंगे और इसी कमेटी को वो जज करेंगे। यहाँ पे दोस्तों और भी देख सकते हैं, the committee will take the necessary measure to delve into fact of the allegation. तो ये जो एलिगेशन है इसके अंदर फैक्ट को ढूंढेंगे और with the sole interest to protect right of the company share holder and other stake holder. तो स्टेक होल्डर और शेयर होल्डर को उनका खोया हुआ इंटरेस्ट फिर से वापस लाएंगे। तो ये सब जी का कहना है और ये सब एक खबर के जरिए, प्रेस के जरिए रिलीज हुआ है। तो आगे पता चलेगा दोस्तों क्या यहाँ पे जी सही है या फिर सेबी। तो आगे की ट्रेडिंग सेशन में पता चलेगा। जब एलिगेशन झूठा साबित होगा तो जी को डायरेक्ट इम्पैक्ट देखने मिलेगा, देखने को मिलेगा, जी के अंदर अच्छा सा तेजी होता हुआ देखने को मिलेगा। और यहाँ पे दोस्तों अगर सेबी सही निकलता है तो जी का जो हालत है वो भी बदतर होता हुआ हमें देखने को मिलेगा। 150 से 120 तक आता हुआ देखने को मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों आगे की ट्रेडिंग सेशन में सब कुछ चीज़ें जो है साफ़ सुथरा होता हुआ हमें देखने को मिलेगा। लेकिन मेरे ख्याल से दोस्तों अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो बिल्कुल भूल कर भी दोस्तों स्टॉक के अंदर आप मत इन्वेस्टमेंट कीजिएगा, इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि अभी काफ़ी ज़्यादा रिस्की में है और काफ़ी ज़्यादा इसमें वोलेटिलिटी भी देखने को मिलता है और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे आगे चलकर भी गिरावट आ सकता है जब तक स्टॉक के अंदर कोई क्लैरिटी नहीं मिलता है दोस्तों, कोई अच्छा न्यूज़ नहीं आता है, तब तक स्टॉक के अंदर ऐसा ही कुछ चीज़ें होता हुआ हमें देखने को मिल सकता है। तो बिल्कुल दोस्तों फिलहाल के टाइम पर आप इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा, ट्रेडिंग मत कीजिएगा, खरीदारी मत कीजिएगा। तो अगर आप ये सब करोगे तो आगे चलकर आप फंस भी सकते हो। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, और इस स्टॉक के बारे में आपकी क्या ओपिनियन है कमेंट सेक्शन पे आप लिखिएगा। तो मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।